हम सब उसके पीशे फीचे चल दाए थे नए सदन में ये नई परंपरा भारत के आजहादी के उस पवित्र पल का पतिमिम जब साक्षी बनता है तो लोग पंत्र की गरीमा कई गुना उपर चली जाते हैं ये पचतरवा गणतंत्र दिवस इसके बाद संसत का नया भवन सैंगौल की अगुवाई ये सारा द्रश्च अपने आप में बहुत ही प्रभावी था मैं जब वहां से पुरे कारकम को भाजे जारी कर रहा था यहां से तो उतना हमें भव्रता नजर नहीं आती हैं लेकिन वहां सब मैंने देखा कि वाकई नए सदन में इस गरिमा वरन उपस्थेती में राश्पति उप्राश्पति जिवराब हम सब के मन को प्रभावीत करने वाला वद्रश्य हमेशा हमेशा यहां जाए जीन मानिय करीब 60 से ज्यादा मानिय सदेशों ने राश्पति जी के आभार पस्ताव पर अपने अपने विचार रखे हैं मैं विनम्रता के साथ अपने अपने विचार व्यक्ते करने वाले सभी अपने मानिय सांसद गण का आभार व्यक्त करता हूं मैं विशेश रुप से विपक्ष ने जो संकल्प लिया है उसकी सराहना करता हूं उनके भाषन के एक एक बात से मेरा और देश का विश्वास पक्का हो गया है किनों ने लंबे अर्थे तक वहां रहने का संकल्प लिए आप कई दसक तक जैसे यहां बैठे थे वैसे ही कई दसक तक वहां बैठने का आपका संकल्प और जनता जनारदन को इश्वर का रूप होती है और आप लोग जिस प्रकार से इन दिनों मेहनत कर रहे हैं मैं पक्का मानता हूं कि इश्वर रूपी जनता जनारदन आपको जरूर आश्रवाद देगे और आप आप जिस उचाई पे हैं उससे भी अधिक उचाई पर जरूर पहुंचेंगे और अगले चुनाओं में दर्शक गिसा में दिखेंगे अधिरण जी इस बार आपने आपका कॉंट्रेक्ट उनको दे दिया है क्या आपने इनी चीजों को पुचाया है मैं देख रहा हूं कि आपने से बहुत लोग चुनाओं लड़ने का होसला भी खो चुके हैं और मैंने सुना है मैंने सुना है बहुत लोग बहुत लोग इसली बार भी सीट बडली इस बार भी कुछ सीट बदलने के फिराक में हैं और मैंने सुना है बहुत लोग अब लोगसाबाय के बजाए राजसाबाय में जाना चाहते हैं तो स्थित्यों का आकड़न करके वो अपना अपना रास्ता ढून रहे हैं अधिन्य अधिक जी राश्पती जी का भाशन एक प्रकार से पत्थों के आधार पर हकीकतों के आधार पर एक बहुत बड़ा दस्तावेज हैं जो देश के सामने राश्पती जी में पस्तावेज हैं और इस पूरे दस्तावेज को आप देखेंगे तो उन हकीकतों को समेटने का प्रयास किया है जिससे देश की स्पीड से प्रगद्य कर रहा है किस केल के साथ गतिवीधियों का विस्तार हो रहा है उसका लेखा जोखा आदर्य राश्पती जी ने प्रस्तुत किया है आदर्य राश्पती जी ने भारत के उजवल भविश्य को धान में रखते भी है चार मजबूत स्थम्भों पर हम सबका धान केंद्रित किया है और उनका सही सही अकलन है कि देश के चार स्थम्भ जितने जादा मजबूत होंगे जितने जादा दिक्सित होंगे जितने जादा समर्द होंगे हमारा देश उतना ही समर्द होगा उतना ही तेजी सा समर्द होगा और उन्होंने इन चार स्तंभों का उल्लेग करते भी हैं देश की नारी शक्ति देश की युवाश क्ति देश के हमारे गरीब भाईब हैं है और देश के हमारे किशान हमारे मच्वारे हमारे परशुपारा को उनकी चर्चा की है इनके ससक्तिकन के माध्यम से राष्ट के दिख्षित भारत के लक्षो प्राप्त करने के जो राह है उसका स्पष्ट दिशा निर्देश अच्छा होता है हो सकता है आपके हां फिशन में माइनोरिटी के नहो हो सकता है आपके हां पशुपालग माइनोरिटी के नहो हो सकता है किसान आपके हां माइनोरिटी के नहो हो सकता है महलाए आपके हां माइनोरिटी में नहो हो सकता है कि आपके हां युवा में माइनोरिटी क्या हो गया है दादा क्या देश के अन्वार जी के बात होती है समाज के सब वर्ण नहीं होते है क्या देश की नारी की बात होती है देश की समी नारी नहीं होती है कब तक ठुक्रों में सोचते रहोगे कब तक समाज को पाटते रहोगे सब सिमा करो सिमा करो बहुत तोड़ा अच्छा होता है कि जाते जाते तो कम से कम इस चर्चा के धर्मयान कुछ सकारात्मक बाते होती है उस सकारातमक सुझाव आते हैं लेकिन हर बार की तरह आप सब साथियों ने देश को बहुत निराश किया क्योंकि आपकी सोच की मर्यादा देश समझता रहा है उसके बार बार दर्द होता कि ये दशा है इनकी सोचरी की मर्यादा इतनी है अधनिया देख जी नेता तो बदल गए लेकिन टेप रिकरडर वही बज़रेई हैं वही बातें कोई नई बात आती नहीं और पुरानी ढपली और पुराना राग वही चलता रहता है अपका कि चुनाव का वरस्ता थोड़ी महनत करते कुछ नया निकाल करके लाते जनता को जरा संदेश गए पाते उसमें भी फेल गए आप सलिए यह भी मैं सिखाता हूं अधनिय दिख जी आज विपक्ष की जो हाल अफ होगी ना इसकी सबसे दोसी कॉंग्रेस पार्टी है कॉंग्रेस को एक अच्छा विपक्ष बनने का बहुत बड़ा आउसर मिला और दस साल कम नहीं होते हैं लेकिन दस साल में उस दाईत्वा को निभाने में भी वे पूरी तरा विफल गए और जब खुद विफल हो गए तो विपक्ष में और भी होना हर लोग है उनको भी उभरने नहीं दिया क्योंकि फिर मामला और गड़बड़ हो जाएं इसलिए हर बार यह करते रहें कि और पी विपक्षी जो तेजस भी लोग हैं उनको दबा दिया जाएं हाउस में कई यंग हमारे मान्य सामसद गण हैं उत्सा भी उमंग भी हैं लेकिन अगर वो बोलें उनकी छबी उभर जाएं तो शायद किसी की छबी बहुत दब जाएं उस चिं हमार से इतना बड़ा नुक्षान कर दिया है खुद का भी विपक्ष का भी संसद का भी और देश का भी है और इसलिए है और मैं हमेशा चाहता हूं कि देश को एक स्वस्त अच्छे विकष्ट की विपक्षी बहुत जरूरत है देश ने जितना परिवारबाद का खामियाजा उठाया है और उसका खामियाजा खुद कॉंगर्स ने भी उठाया है अब अधिर बाबु की हालत हम देख रहे हैं वनना ये समय था संसद में रहने का लेकिन परिवारबाद की सेवा तो कड़ी पड़ती है अधिनियात जी अब हालत देखिए हमारे खर्गे जी इस सदन से उस सदन सिप्ट हो गए और गुलाब नभी जी तो पार्टी से ही शिप्ट कर गए ये साब परिवारबाद के भेंट चड़ गए एक ही प्रोडक्त बार बार लॉंज करने के चक्कन में कंग्रेस की दुकान ताला लगने की नॉबत आगी अरे दुकान हम नहीं कह रहे हैं आप लोग कह रहे हैं आप अब लोग कहते हैं दुकान फोली है सब जगह पोलते हैं दुकान को ताला लगने की बात आई कि यहां हमारे दादा अपने आदत छोड़नी पाते हैं वहां से बैटे-बैटे कॉमेंट कर रहे हैं परिवारबाद की मैं जरा समझा देता हूं आपको ना जग महोद है मैं जरा इसी परिवार में अपने बल्गूते पर जन समर्थन से एक से अधीक अनेक लोग अगर राजनीतिक छेत्र में भी प्रगदी करते हैं उसको हमने कभी परिवारबाद नहीं कहा है हम परिवारबाद की चर्चा वो करते हैं जो पार्टी परिवार चलाता है जो पार्टी परिवार के लोगों को प्राथमिक्ता देती है जो पार्टी के सारे नेने परिवार के लोगी करते हैं वो परिवारबाद है न राजनाजी की कोई पुल्टिकल पार्टी है न अमिश यहां एक परिवार तो पार्टियां लिखी जाती है वो लोगतंत्र में उचित रही है लोगतंत्र में पार्टि पर अनेक एक परिवार के दस लोग राजनिति भाय कुछ पूरा नहीं है हम तो चाहते हैं नव जिवान लोग आएं हम भी चाहते हैं इसकी चर्चा करिए हमारे साथ आपके साथ मेरा विशे नहीं है देश के लोगतंत्र के लिए परिवार वादी राजनिति परिवारिक पार्टियों की राजनिति यह हम सब की चिंता का विशे होना चाहिए और इसलिए मैं किसी परिवार के दो लोग अगर प्रगदी करते हैं उसको तो मैं स्वागत करूँगा दस लोग प्रगदी करें मैं स्वागत करूँगा देश में जितनी नई पीड़ी अच्छे लोग आए स्वागत यह होंगे हैं सवाल यह है कि परिवार ही पार्टिया चलाती है पक्ता है कि यह द्यक्ष नहीं होगा तो उसका बेटा होगा यह नहीं होगा तो उसका बेटा होगा यह लोग तंतर का खत्रा है और इसलिए अच्छा हुआ दादा तैंक्यू यह विशे कभी बोलता नहीं दायज बोल दिया है मेरे आदेने अद्धिक जी एक ही प्रोड़क को बार-बार लॉंच करने का भरपूर प्यास हो रहा है अदेने अद्धिक जी कॉंग्रेस एक परिवार में उलज गई है देश के करोड़ों परिवार के आकांग्शाएं और उपलब्दियां वो देख पाही नहीं नहीं देख सकते नहीं अपने परिवार के बार देखने की तयारी नहीं है और कॉंग्रेस में एक कैंसिल कल्चर डेवलप हुआ है कुछ भी है कैंसिल कुछ भी है कैंसिल यह ऐसे कैंसिल कल्चर में कॉंग्रेस फ़स गई है अगर हम कहते हैं मेक इन इंडिया तो कॉंग्रेस कहते हैं कैंसिल हम कहते हैं आतमंदिर भर भारत, कॉंग्रेस कहते हैं कैंसल, हम कहते हैं बोकल फॉर लोकल, कॉंग्रेस कहते हैं कैंसल, हम कहते हैं बंदे भारत ट्रें, कॉंग्रेस कहते हैं कैंसल, हम कहते हैं संसर की नहीं हमारत, कॉंग्रेस कहते हैं कैंसल, यहने बहरान हुई है कोई मोध की उप्लब दिया नहीं है देश की उप्लब दिया इतनी नफरत कब तक पाले रखोगे और उसके कारां देश की सफलता हैं देश के एच्वेंट उसको भी कैंसिल करके आप बैठ गया हुआ आदेने अदेग जी राश्पती जी ने विक्सित भारत के रोड मैप पर चर्चा करते हुए आर्थिक पहलों पर विस्तार से चर्चा की अर्थिववस्ता की मुल्भूद जो अधार है उसके की बारीकी से चर्चा की और भारत की मजबूत अर्थिववस्ता को आज पुरी दुनिया सरा रही है पुरी दुनिया उससे प्रभावित है और जब विश्व संकर से गुजर रहा है तब को और ज्यादा अच्छा लगता है जी च्वेंटी समीट के इंदर सारे देश ने देखा है कि पुरा विश्व भारत के लिए क्या सोथता है क्या कहता है और इन सारे दस साल के कारकाल के अनुभव के अधार पर आज की मजबूत अर्थिववस्ता को देखते हुए कि जिस तेज गती से भारत विकास कर रहा है कि उसकी बारिक्यों को जानते हुए मैं विश्वाता हूं और इसलिए मैंने कहा है कि हमारे तीसरे टम्ब है आरद दुनिया की तीसरी बड़ी आर्थिक्ता कर दाद और यह मोदी की गारंटी है माणिया देखिए उनको पहले मोगा नहीं दिया था क्या आपको मोगा दिया है ना आदर्णी अदर्जी जब हम जब हम दुनिया की तीसरी बड़ी आर्थिक शक्ती बन करके उगरेगे कहते हैं तो हमारे विपक्ष में बैठे कुछ साथी कैसा कुतर्ग देते हैं वो कहते हैं इसमें क्या है यह तो अपने आप हो जाएगा मेजरा सरकार के भूमी का क्या होती है इस सदन के माध्यम से देश को और विशेश करके देश के युवा मन को बताना चाहता हूं कि देश की युवा श्रक्तियों को बताना चाहता हूं कि होता कैसे है और सरकार की भूमी का क्या होती है अधिन अध्यक जीन दस साल पहले दोहजार चौदा में फरवरी महिने में जो इंट्रिम बजेट आया था उस समय कौन लोग बैठे थे आपको तो मालूम है देश को भी मालूम है जो दस साल पहले इंट्रिम बजेट आया था उसे पेश करते सबाए उस समय के वित मंत्री ने जो कहा था नो उसको कोड कर रहा हूं और एक एक शर्द बड़ा मुल्यवान है जी जब आप लोग कहते हैं ने कि तो अपने आप तीसरे नमबर पर जा ही जाएगा ऐसा कहते हैं उनको जड़ा समझना चाहिए यह उन्होंने क्या कहा था आगे कहते हैं महंने हैं आगे कहते हैं आगे कहते हैं मнеší आजब इस बहुतर है आगे कहते हैं, आगे कहते हैं, I wonder how many have noted the fact that India's economy in terms of the size of its GDP is the 11th largest in the world. यहने 2014 में 11 नंबर पहुंचने पर क्या गवरोगान होता था, आज 5 पर पहुंच गए और आपको क्या होता है, आधनी अधिक जी, आधनी अधिक जी, आधनी अधिक जी, मैं आगे पढ़ रहा हूं, गोगई जी, आपने अच्छा कहा हूं, मैं आगे पढ़ रहा हूं, ध्यान से सुनिये, साथियो ध्यान से सुनिये, उन्होंने कहा था, आपुब पहुड़ा, पहुड़ा, पहुड़ा हूं, गव्यान से सुनिये, और आधनी अधिक जी, आधनी मैं था, इंडिया नॉमिलल जीडिपी विल टेक दे कंट्री तु दे थर्ड रैंक आप्टर दे यू एस न चाइना उस समय यह ब्रह्मान के बड़े अर्थसात्री कह रहे थे कि तीसरे नंबर पर तीस साल में हम पहुंच जाएंगे तीस साल और फिर कहा था ये मेरा विजन जो मैं बहुत लोग है जो एक ख्याला में रहते हैं वो ब्रह्मान के सबसे बड़ी अर्थसात्री है यह लोग 2014 में कह रहे हैं और वीजन क्या देखते हैं तीज़े 2044 एने 2014 तक तीछरी अर्थववस्ता की बात यह इनकी सोच यह इनकी मर्यादा सपना भी देखने का सामर्थे खो चुके देखते हैं संकल्प तो दूर की बात थी है तीस साल का इंतजार करने लिए मैरे देश की युवा पीड़ी कोई कहके रहे गए ते लेकिर हम आज आपके सामने विश्वास से में खड़े हैं इस पवित्र सदर में खड़े हैं और मैं आपको विश्वाद दिलाता हूं कि तीस साल हम नहीं लगने देंगे यह मोदी की गरंटी है मेरे तीसरे कारकाल में देश दुनिया की तीसरी आर्थी शक्ती पन्याइए कैसे लक्ष रखते दिम कि सोच कहा तक जाता है दयात ही है और आप लोग ग्यारा नमबर पर बड़ा गर्व कर रहे थे अब पांच नमबर पहुचा दिये जी लेकिन अगर ग्यारा पर पहुचने से आपको खुशी होती थी तो पांच नमबर पहुचने पर भी खुशी होती होनी चाहिए देश पांच नमबर पर पहुंचा आपको खुशी होनी चाहिए किस बिमारी में फसे पड़े हो आधरिया अध्यक जी भाजपा सरकार की काम करने की स्पीड हमारे लक्ष कितने बड़े होते हैं हमारा हौसला कितना बड़ा होता है वो आज पूरी दुनिया देख रही है अरादनिय अध्यक जी एक कवां कहावत है हमारे उत्तर प्रदेश में खास एक कहावत कही जाती है नव दिन चले अधाई कोस और मुझे लगता है कि यह कहावत पूरी तरह कॉंग्रेस को परिभाशी तर देती है कॉंग्रेस की सुस्तरफकार का कोई मुखाबला नहीं आज देश में आज देश में आज देश में अधनी अध्यक जी अधनी अध्यक जी अधनी अध्यक जी शहरी गरीबों के लिए हमने गरीबों के लिए चार से घर बनाए हमने गरीबों के लिए आज देश देख जी हमने गरीबों के लिए चार करोड घर बनाए और शहरी गरीबों के लिए अध्यक पक्ते मकान शहरी गरीबों के लिए बने कॉंग्रेश अगर कॉंग्रेश की जो रप्तार थी उस प्रकार से चला होता तो सो साल लगते इतना काम करने में सो साल लगते हैं पांच पीडिया घुजर जाती है अधने तिक जी बस वर्ष में चालीस हदार किलोमेटर रेलवेट रेक का इलेक्रिफिकेशन हुआ अगर कॉंग्रेस की रप्तार से देश चलता इस काम को करने में असी साल लग जाते है एक प्रकार से चार पीडियां बुजर जाती है हादर रतिक जी हमने सत्रा करोड अधिक गैस कनेक्शन दिये यह मैं दस साल का हिटाफ दे रहा हूँ अगर कॉंग्रेस की चाल से चलते तो यह कनेक्शन देने में और साट साल लग जाते तीन पीडियां दुए में खाना पकाते पकाते गुजर जाती है अधिक जी हमारी सरकार ने सेनिटेशन कवरेज 40% से 100% तक पहुंची है अगर कॉंग्रेस की रफ्तार होती तो यह काम होते होते साट सत्तर साल और लगते हैं और कम से कम तीन पीडियां गुजर जाती लेकिन गारंटी नहीं होता कि नहीं होता अधर निर्दिक जी कॉंग्रेस की जो मानसिकता है जिसका देश को बहुत उक्सान हुआ कॉंग्रेस ने देश के सामर्थ पर कभी भी विश्वास नहीं किया भी अपने आपको शासक मानते रहे और जनता जनारदन को हमेशा कब उन्तर आँखते गए छोटा आँखते गए अधर नियतिक जी देश के नागरिकों लिए कैसा सोचते थे मैं जानता हूँ मैं नाम बोड़ते हूं उनको जड़ाइ चुबन होगी लेकिन 15 अगस्त लाल किले से प्रदान मंत्री नहरू ने जो कहा था वो मैं जड़ा पढ़ता हूँ लाल किले से भारत के प्रतम प्रदान मंत्री ने जो कहा था वो पढ़ रहा हूँ नहिरु जी ने उन्हेंने कहा था हिंदुस्तान में काफी महनत करने की आदत आम तोर से नहीं है हम इतना काम नहीं करते जितना की युरोप वाले या जपान वाले या चीन वाले या रूस वाले या अमेरिका वाले करते हैं ये नहरू जी लाल के लिए से बोल रहा है यहां ना समझे यहां ना समझे यहां ना समझे यहां ना समझे कि वह कौमें कोई जादू से खुशाल हो गई वो मैनत से हुई है और अक्ल से हुई है यह उनको सर्टिपिकेट दे रहे हैं भारत के लोगों को नीशा दिखा रहे हैं यानि नहरू जी यानि नहरू जी की भारतियों के प्रती सोच थी कि भारतिया आलसी है नहरू जी की भारतियों के लिए सोच थी कि भारतिया कम अक्ले के लोग होते हैं और आधनी अध्यक जी इंद्राजी की सोच भी उससे ज्यादा अलग नहीं थी इंद्राजी ने जो लाल के ले से लाल के ले से 15 अगस को कहा था लाल के ले से 15 अगस को इंद्राजी ने कहा था बुर्भाग्यवश हमारी आधत ये है कि जब कोई शुब काम पूरा होने को होता है तो हम आत्मत तुरुष्टी की भावना से गस्त हो जाते हैं और जब कोई कठिनाई आ जाती हैं तो हम नाउमीद हो जाते हैं कभी कभी तो ऐसा लगने लगता है कि पूरे राष्ट ने ही पराज भावना को अपना लिया है आज कॉंग्रेस के लोगों कर देखते के लगता है कि इंद्रा जी बले देश के लोगों का आकलन सही न कर पाएं लेकिन कॉंग्रेस का एकडम सटी का आकलन होना एक या कॉंग्रेस के साही परिवार के लोग मेरे देश के लोगों को ऐसाही समझते थे इसके बीसे ऐसे ही और आज भी आज भी वही सोच लेकिने को मिलती है मानिया देख जी कॉंग्रेस का विस्वाद हमेशा शुर्प एक परिवार पर रहा है एक परिवार के आगे वो न कुछ सोच सकते हैं न कुछ देख सकते हैं कुछ दिन पहले बानुमती का कुनबा जोड़ा लेकिन फिर एकला चलो रे करने लग दे कॉंग्रेस के लोगों ने नया नया मौटर मेकेनिक का काम सिखा है और इसलिए एलाइन्मेंट क्या होता है उसका ज्यान तो हो गया होगा लेकिन मैं देख रहा हूँ है एलाइन्स का ही एलाइन्मेंट बिकड़ गया इनको अपने इस कुनवेवें अगर एक दूसरे पर विश्वास नहीं है तो ये लोग देश पर विश्वास कैसे करेंगे आदे नियत्यक जी हमें देश के सामर्थे पर भरोसा है हमें लोगों की शक्ति पर भरोसा है आदने अद्यक्जे देश की जन्ता ने हमें जब पहली बार सेवा करने का आउसर दिया तो हमने पहले कारकाल में यूपिये के समय के जो गड्डे थे वो गड्डे भरने में हमारा कापी शमय और शक्ति लगी हम पहले कारकाल में वो गड्डे भरते रहे नए भारत की नीव रखी और तीसरे कारेकाल में हम विक्सित भारत को है मिरमान को नई बखी देए आदेनिय अद्धिक जी पहले कारेकाल में हमने स्वच्च भारत उज्वला आईश्मान आईश्मान भारत बेटी बचाओ बेटी पढ़ाओ उसी प्रकार से सुगम्य भारत इसे कितने ही जनहित के कामों को अभियान का स्वरूप दे करके आगे बढ़ाए टैक्स विवस्ता आसान हो इसके लिए जीएस्टी जैसे निर्णा लिए और हमारे इन कामों को देख करके जन्ता ने भरपूर समर्थन दिया जन्ता ने बहुत आशिरवाद दिये पहले से भी जादा आशिरवाद दिये और हम हमारा दूसरा कारकाल प्रारंब हुआ दूसरा कारकाल संकल्पों और वच्चनों की पूर्ती का कारकाल रहा हुआ जिम उपलब्दियों का देश लंबे समय से इंतजार कर रहा था वो सारे काम हमने दूसरे कारकाल में पूरे होते हुआ हम सबने हम सबने तिन सो सक्तर खतम हुएते हुए देखा इनी मान्य सांसदों के आँखों के सामने और उनके बोड की ताकत से तिन सो सत्तर गया नारी शक्ति बंदन अधिनियम ये गूसरे कारकाल में कानून बना अधिनिया देख जी अंतरिक से लेकर के ओलेंपिक तक सक्त्र बलों से संसद तक नारी शक्ति के सामर्थ की गञोंजे लेकर आहाँ बारे इनिया के लिए नारी शक्ति के ससक्ति करण को आज देख ने देखा है आधि अधिक जी उत्तर से दक्षिन तक पूरब से पस्चिन तक लोगों ने बसकों से अटकी भटकी लटकी योजनाओं को समय बद्द तरीके से पूरे होते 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 अधिक जी अंग्रेजी सासन के पूरारे बंद प्रधान कानूनों से हम प्रधान के नेता बोल रहे हैं आपको प्लीज आप समझाई सदन के नेता बोल रहे हैं आपको मैंने सब को प्रयाव समय प्रयाव साथ यह तरीका गलत है यह हमें मर्यादा बना रखना पड़ेगा प्लीज बɣद बेटे में इंभा इस में प्रीज लेट लेट नुद तहीं का तरीका मानि प्रदाव नतिजी यह तरीका है कि आपका अगरेजी शाथन के पुराने कानून जो दंद प्रधान थे उन दंद प्रधानों से कानूनों से हट करके हमने न्याई सहीता तक प्रगत है हमारी सरकार ने सैक्ड़ ऐसे कानूनों को समाप्त किया जो अप्रासंगी हो गए थे सरकार ने 40,000 से जानदा कंप्लाइंसिस खटम कर दिये हादनिय देख जी भारत ने अम्रिद भारत और नमोद भारत त्रेनों से बविश्य की उन्नति की सपने की थे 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 कोटी कोटी जड़ों ने विक्सित भारत की संक्र प्रियात्रा देखी हैं और सेचुरेशन के पीछे कितनी महनत की जाती हैं उसके हग की चीज़ों को मिले उसके दर्वाइदे दस्तक देखर के देने का प्रयास पहली बार देख रहा है आदेने देख जी भगवान राम आदेने देख जी भगवान राम ना सिर्क अपने घर लोटे बलकि एक ऐसे मंदिर का निर्मान हुआ जो भारत की महान साथ को देख परंपरा को नई उर्चा देता रहेगा आदानियत देख जी अब हमारी सरकार का तीसरा कारकाल भी बहुत दूर नहीं है जादा से जादा सो सवा सो दिन बाती है अरब की बार पुरा देश कह रहा है अपकी बार फरकेजी भी कह रहे हैं लेकिन अद्धिक जी मैं आम तोर पर यह आंकड़े आंकड़े के चक्र में नहीं पड़ता हूं लेकिन मैं देख रहा हूं देश का मिजाच एंडिये को चार सो पार करपा ही के रहेगा लेकिन भारतिये जनता पार्टी को तिन सो सत्तर सीट अबस्य देगा पीजेपी को तिन सो सत्तर सीट और एंडिये को चार सो पार सभा की कारवाई इस विशे की समातिक तो बढ़ा दी जाए अधिने दिग जी हमारा तीसरा कारकाल बहुत बड़े फैंसलों का होगा मैंने लाल के लिए से कहा था और राम मंदीर प्रांतिक्ष्णा के समय भी मैंने उसको दोहराया था मैंने कहा था देश को अगले हजार वर्षों तक सम्रुद्ध और सिद्धी के शिखर पर देखना चाहिए तीसरा कारकाल अगले एक हजार वर्षों के लिए एक मजबूत नीव रखने का कारकाल खादर नियत्यक जी मैं भारत वास्वियों के लिए उनके भविश्य के लिए बहुत ही विश्वास से भड़ा हुआ है मेरा देश के 140 क्रोन नागिकों के सामर्थे पर अपार भरोसा है मेरा बहुत विश्वास है दस वर्षों में 25 करोड लोग गरीबी से बहार आए हैं ये सामर्थे जाता है मैंने हमेशा कहा है कि गरीब को अगर साधन मिले गरीब को अगर सांसाधन मिले गरीब को अगर स्वाभीबान मिले तो हमारा गरीब गरीबी को परास्त करने का सावर और हमने वो रास्ता चुना और मेरे गरीब भाईयों ने गरीबी को परास्त करके दिखाया और इसी सोच के साथ हमने गरीब को साधन दिये संसाधन दिये सम्मान दिया स्वाविमान दिया पचास करोड गरीबों के पास आज बैंक खाता है चार करोड गरीबों के पास पक्का घर है और उसके स्वाविमान को एक नया सामर्थ देता है ग्यारा करोड से अधिक परिवारों को पीने का शुद्ध जल पानी नल से गरीबों को आईशमान भारत कार्ड मिला है भर में कोई भी बिमारी आ जाएं उस बिमारी के काम फिर से वो गरीबी के तरब लोड़कना जाएं उसको भरोसा है कितनी भी बिमारी क्यों आ जाएं मोदी बैठा है असी करोड लोगों को मुप्त अनाज की सुविधा दी गई है अधर्णी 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 जी मोदी ने उनको पूछा जिनको पहले कोई पूछता तक नहीं था कि देश में पहली बार रेहडी पट्री वाले साथ्यों के बारे मैं सोचा गया पीएम स्वानी थी योजना से आज वो ब्याज के चक्कर से बहार मिकले बैंक से पैसे लेकर अपने कारोबार को भरा रहे हैं देश में पहली बार हाथ का हुनर जिनका सामर्त हैं जो विश्वकर्मा साथ्यों के बारे में सोचा गया उनको अधुनिक प्रेइनिंग पैसों की मदर विश्वक मार्केट उनके लिए खुल जाए यह मेरे विश्वकर्मा भाईयों के लिए हमें कि देश में पहली बार है कि पीवी टीजी यानि जन जातियों में भी अतीप आप से किसी को नजर नहीं जाती हम वोट से पड़े हैं हम दिलों से जुड़े हैं और इसलिए इसलिए पीवी टीजी जातियों के लिए पीएम जन्मन योजना बना करके उनके कल्यार का मिशन मोड़ में काम उठाया है इतना ही नहीं सरहत के जो गाउं थे जिनको आखरी गाउं करके छोड़ दिया गया था हमने वह आखरी गाउं को पहला गाउं बना करके विकास की पूरी दिशा बदल दे आदे रजिक जी मैं जब बार बार मिलेट्स की वकालत करता हूं मिलेट्स की दुनिया के अंदर जा करके चर्चा करता हूं जी ट्वेंटी के देशन को साथ लोकों के सामने गर्ब के साथ मिलेट्स प्रवस्ता हूं उसके पीशे मेरे दिल में तीन करोर से जादा मेरे छोटे किसान हैं जो मिलेट्स की फेटी जरते हैं इंता कल्यान इससे हम जुड़े हुगे। आद्रेणी अद्रेजी जब मैं vocal for local की बात करता हूँ, मैं making इंडिया की बात करता हूँ, तब मैं करोरो ग्रहुद्योग, लगुद्योग, कुटिरुद्योग उससे जुड़े हुए मेरे लाखों परिवारों के साथ उनके कल्यान के लिए सबुद्य आदेनिय अद्यक जी खादी कॉंग्रेस पार्टिंग उसको भुला दिया सरकारों ने भुला दिया आज में खादी के ताकत देने पर खबलता प्रवग आगे बढ़ा हूं क्योंकि खादी के साथ हैंडलूम के साथ करोरों भुनकरों की जिन्दगी लगी हैं तो उनके कल्या को देख तरवां हादिनिय अद्धिक जी हमारी सरकार हर कौने में गरीबी को निकालने के लिएnicos वदंध को नकालने के लिए हनूँ कि विस प्रयास हो को कर रहे हुए लिए जिन के लिएंग को भूट बेंक ही था हुए उनके लिए उनका कल्यान संब्भ नहीं था हमारे ल और इसलिए हम उसी रास्ते पर चल करें। कुछ दिन पहले जब करपुरी ठाकोर जी को भारत रत न दिया हमने वह सम्माद देकि याद करिए उस करपुरी ठाकोर अतीप पिछड़े सबाच से ओब इसी सबाच के उस महापुरुष के साथ क्या वहवार हुआ था किस प्रकार से उनके वह सब जुल्म गए 1970 में बिहार के मुख्यमंत्र बने उनको पत से हटाने लिए कैसे कैसे खेल खेले गए थे उनकी सरकार अस्थिर करने लिए क्या कुछ नहीं किया गया था हादी ने दिख जी कॉंग्रेस को अतीप पिछड़े वेक्ति बरदास्त नहीं हुआ था 1987 में जब कॉंग्रेस के पास पूरे देश में उनका जंडा फारता था सत्ता ही सत्ता थी कब उन्होंने करपुरी ठाकुर को प्रती पस्कें वेता के रुपे स्विकार करने से बना कर दिया और कारण क्या दिया वो समिधान समिधान का सम्मान नहीं कर सकते जिस करपुरी ठाकुर ने पुरा जीवन लोगतंत्र के सिधानतों के लिए समिधान की मर्यादाओं के लिए खपा दिया उनका अपमान करने का काम कॉंग्रेस पार्टी ने किया था अधनिय अधनिय जी आधनिय जी कॉंग्रेस के हमारे साथियों को आजकल इस पार बहुत चिंता चताते हैं कि सरकार में OBC कितने लोग हैं कितने पत्पर कहां उसके हिसाथ किताब करते रहते हैं लेकि मैं हराम हूं उनको इतना सबसे बड़ा OBC नजन नहीं आता है अधनिय अधनिय जी जरा मैं यह दुनिया भर की चीजे करते हैं मैं कहना चाहता हूं यह यह यूपिये के समय एक एक एक्स्ट्रा कॉंस्टिटूशनल बॉड़ी बनाई गई थी जिसके सामने सरकार की कुछ नहीं चलती थी नेशनल एडवाजरी काउंसिल जरा कोई निकाल करके देखे इसमें क्या कोई OBC था क्या जरा निकाल कर देखिए इतने बड़ी बड़ी पावर्फुल पाड़ी बनाई थी पर वो तो यह पाइंट कर रहे थे आधनिय अधनिय अधनिय जी पिछले दर दस वरसों में नारी शक्ति के ससक्तिकरण को लेकर के अनेक बीद कलम उखाए गया गया थे अब देश की बेटी हिंदुस्तान में कोई ऐसा सेक्टर नहीं है जहां देश की बेटियों के लिए दर्वाजे बंद हो आज हमारे देश की बेटियां फाइटर जेट भी उड़ा रही है और हमारे देश की सीमाओं को भी सुरक्षित रख रही है आदलिया अध्यक्ष मोदे ग्रामीन वबस्ता अर्थ वबस्ता हमारी है विमन सेल्फ हेल्प ग्रूप दस करोड बहने जुड़ी है और आर्थिक गतिविती करते हैं और ग्रामीन अर्थ वबस्ता को वो नई ताकत दे रही है और मुझे आज खुशी है कि इन प्रयासों का परणाम है कि आज करीब करीब एक करोड लगपती दीदी और जब मेरी उनसे बात होती है उनका जो आत्मी स्वाथ देखता हूँ मेरा पक्ता विश्वाथ हम जिस तरह आगे बढ़ रहे हैं आने वाले हमारे कारकाल में तीन करोड लगपती दीदी हमारे देश के अंदर देखें आप कल्कुना कर सकते गाउं के अर्थ वबस्ता को कितना बड़ा बुड़ाव हो जाएगा आदरीने अदर जी हमारे देश में बेटियों के समण जो पहले सोच थी समाज की घर में गुज गई थी दिमाग में भी गुज गई थी आज वो सोच कितनी तीजी से बदल रहे हैं थोड़ा सा बारी किसे देखेंगे था में पता चलेगा कितना बड़ा सुखत बड़ावा पहले अगर बेटी का जन्म होता था चर्चा होती थी अरे खर्चा कैसे उठाएंगे इसको कैसे पढ़ाएंगे इसके आगे की जिंद्गी घा एक प्रकार थे कोई बोज्वा ऐसी चर्चा ही हुआ कर थी आज बेटी पैदा होती है तो पूछा जाता है अरे सुकन्या थी अकाउंच खुला के नहीं कुला औरन जguru जी पहले सवाल होता था प्रेंडन होने पर नौकरी नहीं कर पायोगी ताहली ये बात होती कर पर होने पर नोकरी नहीं कर पाओगी आज कहा जाता है चब्वीस हपते की पेड़ लीव और बाद में भी अगर चाहिए मिलेगी ये बढ़ला होता है पहले समाज में सवाल होते थे कि महिला होकर नोकरी क्यों करना चाहती हो क्या पत्री कि सवाल होते थे आज आज लोग पूछ रहे हैं मड़म आपका जो स्टार्ट अप है न बहुत प्रगति कर रहा है क्या मुझे नोकरी मिलेगी आज पूछा जाता है कि बेटी की उम्र बढ़ रही है शादी कप करोंगी बेटी की उम्र बढ़त रही है शादी कप करोंगी आज पूछा जाता है बेटी परस्टनल और प्रोफेशनल दोनों कामों को संतुलित कितना बढ़िया करती हो कैसे करती हो अधनियों देख जी एक समय था घर में कहा जाता था कि घर के मालिक घर पर है कि नहीं है आज किसी के घर जाते हैं तो घर महिला के नाम पर बिजली का बिल उसके नाम पर पानी गय सब उसके नाम पर तो परिवार के मुख्या की जगा आज मेरी माता ये बहन तो ये बढ़लाव ये बढ़लाव अमरूत काल में बिच्सीद भारत का हमारा जो संकल्पन है इसकी एक बहुत बड़ी शक्ति के उपरने वाला है और मैं उस शक्ति के दर्शन कर पा रहा हूं कि किसानों के लिए आंसू भाने की आदद मैंने बहुत देखी है किसानों के साथ कैसा कैसा विश्वास गात किया गया है कि देश ले देखा है कॉंग्रेज के समय कि क्रशी के लिए कूल वार्शिक बजट होता था पचीस दार करोगी आदर ने दिक जी हमारी सरकार का बजट है समाल लाग करोगी आदर ने दिक जी कॉंग्रेज ने अपने दस सान के कारकाल में साथ लाग करोड उप्या का धान और गेहूं किसानों से खरीजा था हमने दस वर्ष में करीब अठारा लाग करोड का धान जेए कॉंग्रेज सरकार ने दलहन और तिलहन की खरीजी नाम मात्र कभी कहीं की हो तो की हो हमने सवा लाग करोड उप्य से व्यदी का तलहन और तिलहन की खरीजा है पीम किसान सम्मान निदे कम मड़ा हुजाया और जब मैंने मेरी पहले कम में योजना शुरू की थी तो मुझे आद है कि जूठा नेरेटूप की जो फैशन चल पड़ी है गाउं में जाके कहा जाता था कि देखिए ये मुदी के पैसे मत लेना ये चुनावे एक बार जीद गया तो सारे पैसे ब्याद समय तुम से वापिस बागेंगा ऐसा जूठा लाए गया था किसानों को इतना मुरग बनाने भी कोशिश की गई थी आदनीय अदनीय अदक जी पी एम किसान सम्मान नी थी दो लाग असी हजार करोड रुपिये हमने भीड़ी पी एम फ़सल भी माय हो ज़ना तीस हजार रुपिया का प्रिम्या और उसके सामने देड़ लाग करोड रुपिया मेरे किसान भाई बैदों के लिए कॉंग्रेस ने अपने सासनकाल में कभी भी मच्वारे पशुपालक की तो नामों निशान नहीं ता उनके काम में पहली बार इस देश में मच्वारों के लिए अलग मंत्रा ले बना पशुपालन के लिए अलग मंत्रा ले बना पहली बार पशुपालक को मच्वारों को किसान क्रेडिक कार दिया गया ताकि कम व्याद से उसको बैंक से पैसा मिल सके तो अपना कारोबार बढ़ा सके किसान जानवरों नहीं होती है। जिन्दिके का महत्वपन हिस्सा है। आर्थिक चक्र को चलाने में इन पश्वों के अभी बहुत बड़ी भूमिका होती है। हमने फूट एंड माउथ बिसीस उससे भारे पश्वों को बचाने के लिए पचांस करोर से जाना ठीके लगाये हैं। आज भारत में युवाओं के लिए जितने नए अवसर बने हैं ये पहले कभी नहीं बने हैं। आज पूरी वकेबलरी बदल गई है। शब्द पूरे जो पहले के भी सुनने को नहीं बलते थे। वो बोलचान के सहज दुनिया में शब्द आ चुके हैं। आज चानों तरफ स्टार्ट अप्स की गुंज है। इनिकॉंस चर्चा में है। आज डिजिटल क्रियेटर्स एक बहुत बड़ा वर्ग हमारे सामने है। आज घीग एकोनोमी की चर्चा हो रही है। यह युवाओं के जुबान पर यह नए भारत की नए वकेबलरी है। यह नए आर्थिक सामराज्यकी नए नए परिवेश है। नए पहचान है। यह सेक्टर युवाओं के लिए रोजगार के लाखों नए अवसर बना रहे है। 2014 से पहले डिजिटल एकोनोमी की साइश ना के बराबर बहुत ज़्यादा उसकी तर्चा भी नहीं थी। आज भारत दुनिया की डिजिटल एकोनोमी है अग्रणी है। लाखों युवाण इससे जुड़े हैं। और आने वाले समय में यह डिजिटल इंडिया मुव्मेंट जो हैं। वो देश के नौजवानों के लिए अनेक अवसर अनेक अनेक रोजगार अनेक अनेक प्रफेशन्स के लिए अवसर लेकर के आने वाला है। आज भारत मेडिनिया फोन दुनिया में पहुंच रहे हैं। दुनिया में हम नंबर दो बन गए हैं। और एक तरफ सस्ता मोबाइल प्राप्त हुआ हैं। और दूसरी तरफ सस्ता डेटा। इन दोनों ने एक बहुत बड़ा रिवोलुशन लाया है देश में। और दुनिया में हम जिस कीमत पे आज हमारे नवजवानों को ये प्राप्त करवा रहे हैं। सबसे कम कीमत पे करवा रहे हैं। और वे कारण बना है। आज बड़िनिया भ्यान। रिकॉर्ड मैनुफेक्टरीं। रिकॉर्ड एक्पोर्ट कि आप देश देख रहा है। आदिन्हक जी, ये साने काम हमारे नौजवानों के लिए सबसे जादा रोजगार लाने वाले काम. सबसे जादा रोजगार के लिए। आदिनिया दिन्ग नहोता है। दस वर्स में तुरिजम सेक्टर में अग्रूत पुर्व उच्छा लाया है हमारे देश में ये ग्रोथ और तुरिजम सेक्टर ऐसा है जिसमें कम से कम पुंजी निवेश में अधिक से अधिक लोगों को रोजगार देने वाला उसर है और सामाने से सामाने विक्ति को भी ये स्वरोजगार की सबसे जादा संभावनाय वाला टूरिजम ख्यात्र है देस वर्स में एरपोर्ट दोगु ने बने भारत शिरब एरपोर्ट बने ऐसा नहीं भारत दुनिया का तीसरा बड़ा हम सबको खुशी होनी चाहिए भारत की जो एरलाइंज कंपनिया हैं उन्होंने एक हजार नए एरट्राप के ओरडर दिये एक हजार नए एरपोर्ट और जब इतने सारे हवाई जहाज आपरेट होंगे सारे एरपोर्ट कितने धमदमते होंगे कितने पाइलोर्ट की जुरूपढ़ेग इतने हमें क्रू मेंबर चाहिए कितने इंजीनियर चाहिए कितने ग्राउंड सर्फिस के लिए लोग है यहने रोजगारी के एक नए नए छेत्र खुलते जा रहे हैं एविएशन सेक्टर भारत के लिए एक बहुत बड़ा नया अवसर बन करके आ रहा है आधरनिय देख जी हमारी कोशिस नहीं है कि एक अनॉमी को हम फॉर्मलाइज करने की जिशा में मजबूती से कदों ठाए यहां को नोकरी भी मिले सोशल सिकूरिटी भी मिले इन दोनों को ले करके और आपने जिन बातों के अधार पर हम निर्ने करते हैं और देश पे भी माना जाता है वो एक होता है डाटा इपी एफो का इपी एफो में जो रेजिस्टन होता है दस साल में करीब अठारा करोड नए सक्काई बराए और वो तो शीधा पैसों से जुड़ा केल होता है तुझे भेजी नाम नहीं होते हैं मुद्रा लोन पाले वालों में आठ करोड लोग ऐसे हैं जिन्नों ने जीवन में पहली बार कारोबार अपना शुरूर किया है और जब मुद्रा लोन लेता है तो खुट रोजगरी पाता है एक या दो और लोगों को भी रोजगरी देता है तो उसका काम ऐसा हुटा है हमने लाखों स्ट्रीट वेंडर्स को सपोर्ट किया है दस करोड महिला है ऐसे जी से जुडिस जैसा मैंने का एक लाख लगपती दीदी एक करोड यह अपने आप में बहुत और मैंने जैसे कहां हम तीन करोड के कारगर को आदिने अद्द्दक जी कुछ आंकड़े हैं जो अर इंफ्रास्टेक्टर के निर्माण में करीब करीब 12 लाग करोड का बजेट था दस साल में 12 लाग करोड बीते दस वर्सों में इंफ्रास्टेक्टर निर्माण के अंदर बजेट 44 लाग करोड 44 लेक करोड कि इस राशी से जितनी बड़ा अमात्रा में काम हुआ है उसके काण इतने लोकों को रोजी रोटी मिली है इसका आप अंदाज कर सकते हैं हम भारत को मैनिफेक्ट्रिंग का रिसर्च का इनोवेशन का हब बने ओ दिशा में देश की वाशक्ति को प्रोट्साइद कर रहे हैं व्यवस्ताइं विक्सित कर रहे हैं आर्तिक मदद के योज़ाएं बना रहे हैं आदेनियर दिख जी एनरजी के खेत्र में हमें वेशा मंदिर पर होने की दिशा में बहुत कुछ करने की आवश्यक्ता है और हमारी कोशिश है ग्रीन अरेजी की तरफ हाइड्रोजन को लेकर के हम बहुत बड़ी मात्रा में आगे बढ़ रहे हैं उसमें अभीत पूरुवन वेश उसी प्रकार के दूसरा छेत्र हैं जिसमें भा मैं विश्वास से कहता हूं कि हमारे तीन दसक खराब भले हो गए लेकिन आने वाला समय हमारा है हम सेमी कंड़क्टर की क्षित्र में अबूत पूर्वन निवेश में देखना हूं और भारत दुनिया को एक बहुत बड़ा कॉंटुपिशन करेगा इन सारे कारणों से अधनिया देख जी क्वालिटी जॉब्स की संभावना बहुत बरने वाली हैं और जिसके कारण समाज में जैसे जैसे हमने एक अलग स्कील मिनिस्ट्री बनाई उसके पीछे ही तो यह है कि देश के नवजवानों को हूनर मिले और ऐसे आउसर मिले और हम इंडिस्ट्री 4.0 उसके लिए मैन पावर को तैयार करते हुए आगे बढ़ने की दिसा में काम करें आदेनिया देख जी यहां महंगाई को लेकर के काफी कुछ बाते की गई है मैं जरूर चाहूंगा कि देश के सामने कुछ सचाहिए आनी चाहिए इत्याद गवाह है जब अभी कॉंग्रेस आती है महंगाई लाती है मैं कुछ वक्ते वे इस तरजन में आज कहना चाहता हूँ और किसी की अलोचना करने के लिए नहीं कह रहा हूँ लेकिन हो सकता है कि हमारी बात जो समझने पाते हैं वो अपने लोगों की बात को समझने का प्रयास करेंगे कहा गया था कभी और किस ने कहा था वह मैं बाद में कहूंगा हर चीज की किमत बढ़ जाने की वज़े से मुसिबत फैली है आम जुनता उन में फसी है यह statement of fact किसका है यह कहा था हमारे पंडित नहरुजी ने लाल के लिए से कहा था उस समय हर चीज की किमत बढ़ जाने की वज़े से मुसीबत फैली है आम जुनता उन में फसी है यह उस समय की बात है उन्हेंने माना खलाल के देशा कि 4 पर मेंगाई बड़ी है अब इस वक्त तबे के 10 साल के बाद नहरूजी की वक्त तबे हैं आप लोग आज कल भी कुछ दिक्कतों में हैं परेशानियों में हैं महंगाई की वज़े से कुछ तो लाचारी है पूरी तोर से काबू की बात नहीं हो पा रही हमारे इस समय में हाला कि वो काबू में आएगी दस साल के बाद भी महंगाई के यही गीत कहे गए थे और ये किस ने कहा था फिर से ये नहरुजी ने कहा था उन्हीं के कारकाल में कब देश का प्यम रहते उन्होंने बारा साल हो चुके थे लेकि हर बार महिंगाई कंट्रोल में नहीं आ रही है महिंगाई के काण आपको मुसिबत हो रही है इसी के गीत गाते रहे थे आदेने अदर जी अब मैं एक और भाशना का हिसा पड़ रहा हूँ जब देश आगे बढ़ता है तो कुछ हद तक किमते भी बढ़ती है हमको ये भी देखना है कि जो भी आवशक बस्तु है उनकी कीमत को कैसे थामे ये किस ने कहा था इंदरा गांदी जी ने कहा था 1974 में 1974 में जब देश में सारे उन्हों ने दर्वाई जे ताले लगा दिये थे लोकों को जैलमा बंद कर दिया था 30% बहें गई थी 30% अधर अधर जी अपने भाशन में यहां तक कहा गया था क्या कहा था आप चोंग जाएंगे उन्होंने कहा था अगर जमीन न हो यहने कुछ पैदावर के लिए जमीन न हो तो अपने गमले और कनस्तर में सब्जी उगा लें यह ऐसी सलाएं उच्छे पद पर बैठे हुई लेक दिया करते थे जब देश में देश में एक महंगाई को लेकर के दो गाने सुपर हिट हुए थे हमारी देश में गर-गर गाये जाते थे एक महंगाई मार गई और दूसरा महंगाई डायन खाये जा डायन खाये जा थे और यह दोनों गाने कॉंग्रेज के सासनकाल में आये आदन यद्धाजी युपिय के सासनकाल में मेंगाई डबल डिजिट में पने थी इसको नकार नहीं सकते हैं रूपी का सरकार का तर्च क्या था जी और संभेजन सिल्टा ये कहा गया था कि महंगी आइसक्रीम खा सकते हो तो महंगाई का रोना क्यों रो रहे हो ये कहा दया था ये कहां देया था जब भी कॉंग्रेस आये उसने महंगाई को ही मजबुट किया हादम नियतिक जी हमारी सरकार ने महंगाई को लगास्ताम नियंतरण में रखा है दो दो युद्ध के बावजूद और सौ साल में आये सबसे बड़े संकट के बावजूद महंगाई नियंतर में हैं और हम कर पाए है कि अधनियत देख जी है यहाँ पर अधनियत गुसा व्यक्तिक किया गया हां जितना हो से का उतने कठेर सब्द में गुसा व्यक्तिक किया गया उनका दर्द मैं समझता हूं उनकी मुसीबत और ये गुसा मैं समझता हूं क्योंकि तीर निशाने पर लगा है कि बस्टा चार पर कि एजन्सिया एक्सल ले रही है कि उसको लेकर भी इतना गुसा कि क्या क्या शब्दों का प्रयोग किया जा रहा है अधिन अधिक जी दस साल पहले हमारे सदन में पार्लमेंट में क्या चर्चा होती थी सदन का पूरा समय गोटालों की चर्चा पर जाता था प्रस्टाचार की चर्चा पर जाता था लगातार एक्षन की डिमांड होती थी सदन यहीं मांग करता रहता था एक्षन लो एक्षन लो एक्षन लो वो कालखन देश ले देखा है चारों तरफ प्रस्टाचार की खबर है और आज जब प्रस्टाचारियों पर एक्षन लिया जा रहा है तो लोग उनका समर्थन में हंगामा करते हैं अधनिय अधर जी इनके समय में एजन्सियों का सिर्फ और सिर्फ राजनिति उप्यों के लिए उप्यों किया जाता था बागी उनको कोई काम करने नहीं दिया जाता था अब आप देखिए उनके कालशने में क्या हुआ प्येमले एक के तहट हमने पहले के मुकामले दो गुने से अधिक केस दर्ज गिये हैं कांग्रेस के समय में इडी ने पांच हजार करोड रूपिय के संपत्ति जबत की हमारे कारकाल में इडी ने एक लाग करोड रूपिय के संपत्ति देश का लूटा हुआ माल देना ही पड़ेगा और चीन का इतना सारा माल पकड़ा जाता हो नोटों के डेर पकड़ी जाते हो और अधिर बाबु तो बंगाल से आते हैं देखे हैं नोटों को डेर होना ने तो किस-किस के घर में से पकड़ी जाते हैं किस-किस राज्यों में पकड़ी जाते थे यह देश देश ये नौटों के धेश डेख डेख करके चौट गया है लेकिन अब जनता को आप मुरग नहीं बना सकते हैं जनता देख रही है कि किस प्रकार से यूपिये सरकार में जो प्रस्टाजार की बाते होती थी उसका टोटल 10-15 लाग करोड का रहा है चर्चा होती थी हमने लाखों करोड के घोटाले तो अटकाएं लेकिन उन सारे पैसों को गरीबों के काम लगा दिया गरीबों के कल्यान के लिए अब विच्वालियों के लिए गरीबों को लूटना बहुत मुश्किल हो गया है दारेक बेनिफिट ट्रांसफर जंदने काउं आधार मोबाई उसकी ताकत हमें पहचानी है तीस लाग करोड रुपियों से जादा रकम हमने लोकों के खाते पे सीधी पहुँचा है और अगर कॉंग्रेस के प्रधान मंत्री ने कहा था कि एक रुपिया भेजते हैं पंदरा पैसे पहुँचते हैं अगर उस हिसाब से मैं देखूं तो हम जो जो तीस लाग भेजे हैं अगर उनका जमाना होता तो कितना रुपिया कहां चला जाता इसका हिसाब लगाईए पंदरा परसांट बुश्किल से लोगों के पास पहुचता बागिस सब कहां चला जाता हमने दस करोड फर्जी नाम हटाए है अभी लोग पूतन पहले इतना आकड़ा था क्यों कम हुआ आपने ऐसी ववत्ता बनाई थी जिस बेटी का जन्म नहीं हुआ जन्म नहीं हुआ उसको आपके यहां से विद्वा पेंशन जाते थे और ऐसे सरकारी योधनाओं को मारने की जो रास्ते थे ने दस करोड फर्जी नाम बंद की है यह जो परिशानी है ने इन चीज़ों की है तो रोज मर्रा की काय उनकी बंद हो गई है है आदे नियाद्यग जी हमने है कि फर्जी नामों को हटाने से करीब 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 तीन लाक करोड रूपया परजी हातों में जाने से बचाए है देश के टैस्ट पेर का पाई पाई बचाना और सही काम में लगाना इसके लिए हमने जीवन खापा रख रहे हैं अधिनियर्जिक जी सभी राजनितिक दलों को भी सोचने की जरूरत है और समाज में भी जो लोग बैटे हैं उनको देखने की जरूरत है आज देश का दुर्भाग्य है पहले तो क्लासरूम में भी कोई अगर चोरी करता था किसी की कॉपी करता था तो वो भी दस दिन तेक अपना भूंकी से कोई दिखाता नहीं था आज जो ब्रस्टाचार के आरोब जीन पर सिद्ध हो चुके है जो जेलों में समय निकाल करके परोल पर आए हाच वौसिंग बशिन से भी बड़ा कंदे पर लेकर के महिमा मंदन कर रहे हैं इसे चोरों का सारवजनी कीवन में कहां ले जाना चाहते हो देश को तुम जो सजा हो चुकी है मैं ये तो समझता हूँ कि आरोब जो हैं उनके लिए तो आप सोच सकते हैं लेकिन जो गुनासित हो चुका जो सजाकार चुके हैं जो सजाकार तो हैं ऐसे लोगों का महमा मंदन करते हो आप कौन सा कल्चर अदेश की अबावी पीड़ी को क्या प्रेमा देगा चाहते हो आप कौन से रास्ते हो और ऐसी कौन से आपकी मजबूरी है और ऐसे लोगों का महमा मंदन किया जा रहा है उनको महान बताए जा रहा है जहां सम्विधान का राज है जहां लोग कंत्र है माने दगी ऐसी बाते बलंबी नहीं चल सकती हैं यह लोग लिख करते रखे हैं यह जो महमा मंदन का काम चल रहा है उनका वह अपने अपने ही खात्मे की चिठी पर सिंगने चल कर रहे हैं लोग आजन यह देगी जांच करना कि एजेंसियों का काम है एजेंसिया स्वतंत्र होती है और सम्विधान ने उनको स्वतंत्र रखा हुआ है और जज करने का काम नयाद इसका है और वो अपना काम कर रहे हैं और अद्देग जी मैं इस पवित्र सदन में फिर से दोहराना चाहूंगा जिसको जितना जुल्म मुझ पर करना है कर ले मेरी बस्टाचार के खिलाब लड़ाई चलती रही जिसने देश को लूटा है उनको लोटाना पड़ेगा जिन्होंने देश को लूटा है उनको लोटाना पड़ेगा यह मैं देश को इस सदन की पवित्र जगा से वादा करता हूं जिसको जो अरुप लगाना है लगा लेकिन देश को लूटने नहीं दिया जाएगा और जो लूटा है उनको लोटाना पड़ेगा आधानिय अद्धिक जी देश शुरक्षा और सांती का एसास कर रहा है देश पिछले दस वर्ज की तुन्ना में शुरक्षा के चेत्र में देश आज वाकई ससक्त हुआ है आतंगवात नक्षलवात एक छोटे डायरे में अफसिम्ता हुआ है लेकिन भारत की जो टर्रिजम के प्यति जीरो टॉलर्ण्स नीती है आज पूरे विश्व को भी भारत की इस नीती की तरफ चलने के लिए मजबूर होना प्राइब भारत की सेना हैं सीमाओं से लेकर के समंदर तक अपने सामर्थ को लेकर के आज बूर्ण्स आगा है हमें हमारी सेना के परात्रम पर जर्व होना चाहिए हम कितना ही उनके मोरल तोड़ने की कोशिश करें मुझे मेरी सेना पर भरोसा है मैंनुकर सामर का तो देखा है कुछ राजनेता सेना के लिए हलके फुलके शब्द बोल दें इससे मेरे देश की सेना डिमरलाइज होगी यह सपनों में कोई रहते तो निकल जाए देश के मुड़ को वो खतम नहीं कर सकते हैं और किसी के एजन्ट बन करके इस प्रकार की भाषा अगर कहीं से मूठती है देश कभी स्विकार नहीं कर सकता है और जो खुले आम देश में अलग देश बनाने की वकालत करते हैं कि जोड़ने की बाते छोड़ो तोड़ने की कोशिस करिया रहे आपके अंदर क्या पड़ा हुआ है क्या इतने टुकड़े करका है भी भी आपके मन को समाधान नहीं हुआ है देश के इतने टुकड़े कर चुके हुआ और टुकड़े करना चाहते हो कब तक करते रहोगे आदानिय अद्धिक जी इसी सदन में अगर कश्मीर की बात होती थी तो हमेशा चिंता का स्वर निकलता चिटा कसी होती थी आरोप प्रत्यारोप होते थे आज जम्मु कश्मीर में अभूत पुर्व अभिकास की चर्चा हो रही है और गर्वके साथ हो रही है परियतन लगातार बढ़ रहा है जी ट्वेंटी समीट होती है वहां पुरा बिश्वाज उसकी चराना करता है आर्ट किकल 370 को लेकर के कैसा हुआ बना के रखा था कश्मीर के लोगों ने जिस प्रकार से उसको गले लगाया है कश्मीरी जनता ने जिस प्रकार से गले लगाया है और आखिर के समय से किसकी देंग थी किसने देश के माथे पर मारा था किसने पानत के समिधान के अंदर इस प्र उसके मुल में उनकी ये सोच थी और उसी का प्रणाम है देश को बुकत्ता मुदा जमू कश्मीर के लोगों को देश के लोगों को नहरूजी की गल्तियों का बहुत बड़ी कीमत चुकानी पड़ी आदनिय देख जी वो भले गल्तिया करके गए लेकिन हम मुचिबते जेल करके भी गल्तियों सुधाने के लिए हमारी कोशिश जानी रखे हम रुकने वाले नहीं है हम देश के लिए काम करने के लिए निकले हुए लोग है हमारे लिए नेशन फरस्ट है आदनिय देख जी मैं सभी राजनीती जैलों के नेताнов से अगरत हुए जैद सब्सक्रान के जीवन आरोब प्रत्यारोब अपनी जगा पर होता है लेकिन देश से बढ़कर कुछ नहीं होता है और इसलिए आगे मैं निमंस कर देता हूँ आपको कंदे से किंदा मिला करके हम देश के निर्मान के लिए आगे बढ़े हैं मैं आपका साथ मांग रहा हूँ मा भारती के कल्यान के लिए साथ मांग रहा हूँ मैं पिश्व के अंदर जो अवसर आया है उस अवसर को भुणाने के लिए आपका साथ मांगा मैं आपका सयोग चाहता हूँ एक सो चालीस करोर देश वास्चों की जिन्दगी को और सम्रुद्ध बनाने के लिए और सुखी बनाने के लिए लेकिन अगर आप साथ नहीं दे सकते हैं और अगर आपका हाथ इंटे फैकने पर ही तुला हुआ है तो आप निक करके रखिए आपकी हर ईट को मैं भारत के जो सप्रों को लेकर अपको लेए उसकी नीव मजबूत करने के लिए लगा हुगा और देश को हम उस सम्रुद्ध की और लेके जाएंगे जितने पत्थर उचालने उचाल लीजिए आपका हर पत्थर भारत के सम्रुद्ध भारत के विक्सिद भारत के सपने को सम् में ले लूँगा ये भी मैं आपको दिविश्वाद दिलातु है अधर ने दिग जी जानता हूं साथियों की तकलिम है मैं जानता हूं लेकिन वो जो कुछ भी बोलते हैं मैं दुखी नहीं होता और दुखी होना भी नहीं चाहिए है क्योंकि मैं जानता हूं ये नामदार है हम कामदार है तो नामदार कूछ भी कहते रहें कुछ भी कहने का उनको तो जनमेजात अधिकार मिले हुई हैं और हम कामदारों को सुनना होता है हम सुनते भी रहेंगे और देश को सहते भी रहेंगे देश को आगे बढ़ाता रहेंगे आदनी अद्दक जी आपने बुझे इस पवित्र सदन में आदनी राजपती जी के पुद्वोजन को समर्थन करने के लिए बोलने सा आउसर दिया नादानी राजपतीजी के उद्वोजन को समर्फन देते हुए दन्यवाद प्रस्ताव कर आभार व्यक्त करते हुए मेरी वानी को जराम देता हूँ कर देता ही जराम देते हैं नग्यक्त कर दो लिएक वहीं मेरी कर, कर देता हैं इसाई्ट कर देता हैं